बहुत सारे किसान क्या होते हैं कि बस हम मेरे को तो ज़ीरो ज़ीरो पचास डालना ही है। यदि आपका आलू इस प्रकार का हो चुका है सत्तर दिन के आसपास तो हमें उसमें ज़ीरो ज़ीरो पचास डालना है। नमस्कार किसान मित्रों, मैं उमेश पटेल आपके अपने चैनल GFarm Kheti Badi पर से एक बार स्वागत करता हूँ। आज हम चर्चा करेंगे हमारे आलू मे लास्ट spray क्या करना है और इसमें ज़ीरो ज़ीरो पचास कितना डालना है और ज़ीरो ज़ीरो पचास के साथ में क्या क्या यूज़ करना है, फंगिसाइड डाले या नहीं डाले, इसके साथ में और कौन सा PGR डाले और कब हमारे आलू ki size कितनी है उसे देख के इसे डालना है। तो किसान मित्रों, सबसे पहले हम बात करेंगे ज़ीरो ज़ीरो पचास की, क्योंकि लास्ट दिन हो जाते हैं, हम पानी भी आखिरी आखिरी कर देते हैं। उस समय पे हमारे बहुत सारे किसान क्या होते हैं कि बस हम मेरे को तो ज़ीरो ज़ीरो पचास डालना ही है। पर किसान भाइयों, इसमें हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है। सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमारे आलू को थोड़ा खोद के देखना है कि वो किस कंडीशन में है। साठ से पैंसठ और सत्तर दिन का होगा, उसकी साइज़ क्या बनी हुई है, उस हिसाब से एडजस्ट करना है और उसी हिसाब से हमारा लास्ट वाला फंगिसाइड डलेगा हमारे पौधे की कंडीशन देखने के पश्चात में। तो मैं दिखाना चाहूँगा, थोड़ा सा दिखाइएगा, हमने कुछ आलू निकाल के रखे हुए हैं बाहर यहाँ पर। तो किसान मित्रों, ये कुछ दो तरह की कंडीशन के आलू हैं। यदि आपका आलू इस प्रकार का हो चुका है सत्तर दिन के आसपास, तो हमें उसमें ज़ीरो ज़ीरो पचास डालना है, क्योंकि यही आपके आलू ki size और बढ़ाएगा और उसके साथ में आपको बोरोन जरूर मिक्स कर लेना है, नहीं तो ये आलू फटने की संभावना हो जाएगी अगर ज़ीरो ज़ीरो पचास डाल देते हैं तो। और यदि आपका आलू इस कंडीशन पे है अभी साठ से पैंसठ दिन में, तो उसमें हमें ज़ीरो ज़ीरो पचास का यूज़ नहीं करना है। होता क्या है कि ये जो हमारा पौधा है अभी तो स्वस्थ दिख रहा है हरा भरा, हम ज़ीरो ज़ीरो पचास डालेंगे तो कुछ पत्ती ऐसी इसकी बहुत जल्द पीली हो जाएगी और पूरा इसका रस उतर कर जल्दी से नीचे आ जाएगा और आलू अचानक से साइज़ दो गुनी नहीं करेगा। हाँ, हो सकता है इसकी साइज़ थोड़ी सी कुछ एम एम, एक एम एम, आधा एम एम बढ़ जाएगी, पर इस प्रकार का आलू नहीं हो पाएगा। तो आपको उसके लिए आलू ki size हल्की सी और बढ़ने के लिए कुछ समय हमें रुकना पड़ेगा। और ज़ीरो ज़ीरो पचास के साथ में हमें क्या करना है कि Lihocin जरूर डालें लास्ट में सत्तर दिन पे। दोनों की मात्रा बताना चाहूँगा, ज़ीरो ज़ीरो पचास से आपका एक किलो प्रति तीन बीघा में डालें और Lihocin बीस एम एल प्रति पंद्रह लीटर पंप में डालें। मैं Cultar से आपको कहना चाहूँगा उससे बचिएगा, थोड़ा सा क्या है कि वो बहुत जल्दी पत्ते झटका देती है। यदि आप कच्चा आलू निकालना चाह रहे हैं और जल्दी से जल्दी निकालना चाह रहे हैं, आपके पास सात से आठ दिन ही बचे हैं आलू निकालने के लिए, तो उस समय पे आप Cultar का यूज़ कर सकते हैं। किसान मित्रों, बहुत बार यही बात आती है कि क्या हम PGR और फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड को मिक्स कर सकते हैं, तो हाँ, हम मिक्स कर सकते हैं। यदि आप आलू मात्र पिचहत्तर या अस्सी दिन में ही निकालना चाहते हैं तो लास्ट स्प्रे दोनों का साथ में मिक्स के कर, मिक्स करके कर दीजिए, तो जिससे क्या होगा, हमें दो बार स्प्रे नहीं करना होगा। नहीं तो फिर बहुत बार क्या होता है किसान मित्र हमारे साठवें दिन पे स्प्रे करते हैं, फिर जाके पिचहत्तर दिन पे स्प्रे करते हैं PGR का, तो आप इसी को पैंसठवें दिन पे स्प्रे कर दीजिए। तो किसान भाइयों, आप ये देख पा रहे हैं इस प्रकार का हरा भरा खेत है हमारा, तो इसमें हमें ज़ीरो ज़ीरो पचास और Lihocin का यूज़ करना है। और क्या फंगिसाइड डालना मैं बताऊंगा, और एक और खेत दिखाना चाहूँगा जिसमें हमें ज़ीरो ज़ीरो पचास नहीं डालना है उस कंडीशन पे, वो खेत भी दिखा देता हूँ। तो आइए।
किसान मित्रों, आप देख पा रहे कुछ कि पौधा वैसे ही मर रहा है और इसमें डाल देंगे तुरंत मर जाएगा, जिससे हमारे खेत की मिट्टी भी नहीं सूखेगी और आलू में शुगर आने की संभावना बहुत ज़्यादा बनी रहेगी। और अब एक बात और बताऊंगा मैं आपको, यहाँ पर जो इस प्रकार की आप टिपकियाँ देख रहे हैं, तो लास्ट में हमें जब हमारा आलू पैंसठ सत्तर दिन का हो रहा है तो आप इसमें फंगिसाइड क्या डालेंगे, तो सबसे बढ़िया और सबसे शानदार फंगिसाइड हमारे हिसाब से तो कर्जेट है और उसके साथ में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दोनों मिक्स कर लीजिए तो ये आपकी बीमारी वहीं रुक जाएगी। वो नहीं कर रहे हैं आप तो मेटालेक्सिल और मेलकोजेब दोनों का मिक्सचर भी कर सकते हैं, तो उसका रिजल्ट भी बहुत ही शानदार देखने को मिला है किसान भाइयों।